Hello friends, welcome to the Exam Hacker YouTube channel. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं? आज के इस वीडियो में हम लोग इस प्रश्न को यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यहाँ पे दिया हुआ है differentiate between barren and wasteland and cultural culturable wasteland. ठीक है, Barren एंड wasteland को हिंदी में बोलते हैं बंजर भूमि। ठीक है, बंजर भूमि इसको बोलते हैं और इसको बोलते हैं कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। ठीक है, उसको बोलते हैं culturable wasteland, कृषि योग्य व्यर्थ भूमि। तो दोनों में अंतर क्या है? बंजर भूमि और कृषि योग्य व्यर्थ भूमि में अंतर क्या है, यहाँ पे आपसे पूछ रहा है। तो देखो, हमारी जो कृषि योग्य व्यर्थ भूमि होती है या culturable wasteland होती है, वो उन लैंड को बोलते हैं जिस पे पाँच साल से अधिक हो गए हैं उसको परती हुए। ठीक है, यानी कि पाँच साल से जा पाँच साल तक इसमें खेती नहीं किए गए हैं, इसको परती छोड़े हुए पाँच साल से ज़्यादा हो गए हैं, ऐसे भूमि को बोलेंगे culturable wasteland. और हमारी Barren एंड wasteland ऐसे भूमि हो गए जो कि कभी भी इन पे खेती की ही नहीं गई है। ठीक है, इसको बोलेंगे Barren एंड wasteland. तो पहला हमारा डिफरेंस हो गया कि पाँच साल से अधिक हमारा पड़ती है, उस पर खेती नहीं की गई है, पहले कभी खेती की गई थी बट पाँच साल से खेती नहीं की गई है, उसको बोलेंगे culturable wasteland. जिस पे कभी खेती की ही नहीं गई थी उसको बोलेंगे Barren एंड wasteland या बंजर भूमि। ये हमारी पहला डिफरेंस हो गया। दूसरा डिफरेंस यहाँ पे हो गया कि जो हमारी Barren एंड wasteland है वो हमारी कल Agriculture के लिए अनसुटेबल होती है, Agriculture उस पर की ही नहीं जा सकती है अवेलेबल टेक्नोलॉजी के हिसाब से, यानी कि अभी हमारे पास जो अवेलेबल टेक्निक है उसके हिसाब से इस पर Agriculture की ही नहीं जा सकती है, एकदम बेकार भूमि है। ठीक है, Agriculture पर्पज़ से। लेकिन इस पर हम खेती कर सकते हैं, यदि फर्टिलाइज़र या अच्छे से इसको ट्रीटमेंट करें तो हम इसको culturable wasteland को फिर से हम Agriculture में ले आ सकते हैं। तो ये हमारी दूसरी मेजर हमारी डिफरेंस हो गया। ठीक है, और Barren एंड wasteland जनरली आपको हिली एरिया में या हमारे डिजर्ट वाली एरिया में, सेमी एरिड एरिया में आपको मिलेंगे। और culturable wasteland आपको लगभग पे जहाँ पे खेती करने योग्य है, सेमी एरिड या हमारी जहाँ पे अच्छी खासी बारिश होती है वहाँ पे भी आपको देखने को मिलेंगे। तो ये हमारी तीसरी डिफरेंसेस हो गए। ठीक है, तो ये हमारा तीसरा डिफरेंस हो गया। और वैसे डेटा के अकॉर्डिंग बात करें तो उन्नीस सौ पचास इक्यावन में जो हमारी Barren एंड wasteland थी उसका परसेंटेज 13.4 परसेंट था, और जबकि culturable wasteland का परसेंटेज था 8 परसेंट।
और 2014-15 की बात करें तो Barren and wasteland का जो परसेंटेज था 5.5 था, जबकि culturable wasteland का परसेंटेज था 4 परसेंट ठीक है तो ये भी हमारी डिफरेंस हो गए। और रेट ऑफ़ डिक्लाइन हमारा हुआ है Barren and wasteland का 1950 से 2014-15 के बीच में 58.96 परसेंट का, ठीक है, जो कि पहले 13.4 था, फिर बाद में 5.5 आ गया। लेकिन जो हमारी रेट ऑफ़ डिक्लाइन आपको देखने मिलेंगे culturable wasteland का, वो हमारी 50 परसेंट के अराउंड है, पहले आठ हुआ करती थी, बाद में हमारी चार हो गई। तो कुछ डेटा में भी ये हमारी डिफरेंसेस हो गया। तो एक बार फिर से समराइज करते हैं, जो Barren and wasteland होता है वो हमारी अनसुटेबल होता है Agriculture के लिए, लेकिन culturable wasteland होती है वो हमारी सुटेबल होती है Agriculture के लिए। Barren and wasteland होती है वो हमारी mountainous area, desert area, ravine area हमारे इंक्लूड होती है। culturable wasteland क्या होती है, जनरल कल्टीवेबल लैंड होती है जो कि पाँच साल से ज़्यादा उसको अनकल्टीवेशन के लिए छोड़ दी जाती है। तीसरी हमारी मेजर डिफरेंस है Barren and wasteland हम कल्टीवेशन के अंतर्गत नहीं ला सकते हैं अंडर the available technology, ठीक है। टेक्नोलॉजी यदि इन्हेंस करेगी तो हम ला सकते हैं, लेकिन culturable wasteland हम कल्टीवेशन के अंदर ला सकते हैं अवेलेबल टेक्नोलॉजी के अंतर्गत प्रॉपर ट्रीटमेंट करके सॉइल को फर्टिलाइज करके। तो ये हमारी मेजर डिफरेंसेस हो गए हमारा जो Barren and wasteland में और culturable wasteland में। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। यदि कोई भी पॉइंट छूट गया हो तो उसको आज आप कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you for watching. मिलते हैं अगली वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.